3, 2, 1, ACHU! बिना इसकी प्रिलाज तक देखिएगा जोगी तगी तो आपको पता चलेगा कि इस एक्सें ख्रिलर मुवी को कैसे सूट किया गया था तो अक्षेकुमार और टाइगर सरौप की फिल्म बरी निया छोटिनिया को डाइरेक्ट किया है अली अबास जफर ने इससे पहले होने टाइगर चिंदा है बलडी डैडी सुल्तान जैसी फिल्मों को डाइरेक्ट कर चुकी है और इस फिल्म को सूट करने में पूरे 100 दिन का समय लगा है 40 दिन इंडिया में सूट किया गया है और 7 दिनों में UAE and Europe में सूट किया गया था और इन 100 दिनों को 4 सेड्यूल में डिवाइट किया गया है तो पहला सेड्यूल होता है 17 जनवरी 2024 को मुंबई के यकराज स्टूडियो में सूट हुआ एन फिल्म का फर्स सेड्यूल में अक्षा कुमार और टाइगर फ्रॉप के साथ वंकर का एक एक्शन सीन को सूट किया गया था इसके बाद सूटिंग फिल्म सीटी में चला गया जहां अधर एक्शन सीन को सूट पिये गये थे 19 फर्वरी को जफ़र ने पहले सेड्यूल की समाप्ती की थी इसके बाद सेड्यूल 28 फर्वरी 2023 को फिल्म का तूसरा सेड्यूल उनाइटी टिंडम में शुरू हुआ था जिसमें 12 अप्रेल 2023 को समाप्तोनी से तहले फिल्म का एक बड़ा हिस्टा स्कॉर्ट लेंड चला गया था लंदन और ल्यूटन में सूट किया गया था इसके बाद पैंसलों में रात में एक एक सेंग को सूट किया गया जहां एक सरक को सिंग हाई के रूप में बदल दिया गया था बाइक के सीक्वेंस की सूटिंग के दोरा नक्षट कुमार भायल ही हो गय थी सेड्यूल 3 16 अप्रेल 2023 को एमिरेट वैलेट में टाइटल टैंग के कुछ हिसो की सूटिंग के साथ अपूठावी में आक्री सेड्यूल शुरू हुआ कार वाइक स्टैंग खोड़े ड्योन बगजी प्लेन और चैनी खेलिकॉप्टर वाले एक्शन सीन को सूट किये गए थी इसके बाद लिवार डिजार्ज में भार्की चेना के एर स्ट्राइब का एक सेट फिर से बनाया गया और फिर पैचबक को छोड़ कर सूटिंग 9 माई 2023 को पूरा हुआ 21 जैनवरी 2024 को बासको सीजर द्वारा कोरिग्राफ किये गए फोर लाज सॉंग्स की सूटिंग अक्षे कुमार और टाइगर सौप के साथ जोडन में हुआ था जो बारा दिनों तक चला सबसे पहले टाइटल टैंक को रोमन, हेटर और जे रास्ट के अनिस्पानों पर सूट किया गया था एन फिल्मिंग देन मुव दा डेड़ सीज जहां अक्षे कुमार और टाइगर सौप के साथ साथ सुनाक्षी सिन्हा, मुंसी छिलर, आलिया एप एक पार्टी ट्रैक कि इसमें के तिविरास्ट कुमारन और रोनित बोस रोही सामिल फिच के साथ एक रोमांटिक ट्रैक सू किया गया था आकरी गाने की सूटिंग बाड़ी रम में हुई जहां एक एरविक स्टाइल सौंग सूट किया गया था और फिर एक परवरी को अक्षे कुमार ने फिल्म की कम्प्लीट सेट जूल को कन्फॉर्म किया था तो फाइनली हमें पता चलता है कि एक फिल्म को बनाने में कितनी महनत लगती है बॉस इसलिए बिना देखे एक लाइन में रेडियू देना इस नोट गूट पर एनी फिल्म तो क्या आप अक्षु कुमार और टाइगर्स रॉप की एक्षन फिल्र फिल्म बरे मिया छोते मिया को ठीटर में जाके इंज्योई करेंगे या नहीं करेंगे आपना ओपिनियन कमेंट सेक्टर में शेयर जरूर करें और आपने वीडियो यहां तक देखा है इसके लिए आपका बहुत पहुत सहने बाद फिर अपने मुलाकात को भी एक और ऐसे ही वीडियो के साथ